नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube platform rajasthan classes पर। तो आइए दोस्तों, पीटीटी परीक्षा के लिए सामान्य ज्ञान का ये मॉडल पेपर हम देखने वाले हैं, जिसमें टॉप थर्टी क्वेश्चन होने वाले हैं, जो कि बार बार एग्जाम्स में पूछे भी गए हैं, चाहे पीटीटी का हो या फिर आपका कोई भी एग्जाम हो, सभी राजस्थान के आरपीएससी और आरएसएमएसएसबी परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हैं। तो उम्मीद करूंगा आप बिना स्किप किए इस क्लास को पूरा जरूर देखेंगे और इस क्लास की आपको पीडीएफ भी मिलेगी। अब पीडीएफ कहाँ पे मिलेगी मैं आपको अभी से बता दूं, rajasthan classes की वेबसाइट पर मिलेगी। वेबसाइट का लिंक इन डिस्क्रिप्शन ज़रूर विजिट करिएगा और लास्ट में या फिर बीच क्लास में आपको क्लासेस के नंबर दे देंगे, जिस पर आप मैसेज करके आप पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। देखो, शुरू के पाँच छः क्वेश्चन नृत्य को लेकर होंगे, उसके बाद में भारत में जो भी प्रथम दृष्टता है उन पर बात करेंगे। तो पहले छह प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि पोंगल त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है। दोस्तों पोंगल त्यौहार की बात हो रही है तो फिर तमिलनाडु में मनाया जाता है पोंगल त्यौहार। और असम में कौन सा बिहू त्यौहार जो है असम में मनाया जाता है, ये आप सभी को पता है। तो फिलहाल हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। और अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, करवा चौथ मुख्यतः कहाँ का पॉपुलर है? देखिए दोस्तों, करवा चौथ आप सभी को विदित होगा। जो करवा चौथ है, ये करवा चौथ जो है आपको देखो ट्रिक मैंने आपको कई बार बताई, के के फोर यानी कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को ये करवा चौथ मनाई जाती है। और ये जो है ये उत्तर भारत में पॉपुलर है, मोस्टली राजस्थान में ये पॉपुलर है। राजस्थान से पहले ये पंजाब से इसका उद्भव माना जाता है हालांकि। तो ऑप्शन सी आप सभी का सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल है, कुंभ मेला कहाँ का पॉपुलर है? देखिए दोस्तों, आप सभी को विदित होगा भारत में कुंभ मेले जो है ये चार कुंभ मेले भरे जाते हैं। प्रयाग यूपी में, उज्जैन एमपी में, हरिद्वार उत्तराखंड में और नासिक महाराष्ट्र में। तो फिलहाल आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बड़ा शानदार सवाल था। और अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल है कि सोनपुर पशु मेला किस राज्य में आयोजित होता है? तो सोनपुर पशु मेला दोस्तों बिहार में आयोजित होता है। ऑप्शन ए आप सभी का सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, पूछा जा रहा है कि कंस मेला किस जगह आयोजित होता है? देखिए दोस्तों कंस मेला, देखिए सोनपुर हमने बात करी कि बिहार में आयोजित होता है, तो कंस मेला कहाँ पे आयोजित होता है? ये कंस मेला दोस्तों मथुरा में आयोजित होता है और मथुरा, मथुरा आप सभी को विदित है कि यूपी में है। कहाँ पे? यूपी में। बिल्कुल अच्छा सवाल था। और बाकी अब इसमें हम बात करें तो एक और मेला है वो भी मथुरा में ही आयोजित होता है, जिसका नाम है रथ मेला। रथ मेला और कंस मेला ये दोनों आपके मथुरा यूपी में आयोजित होते हैं। अगला क्वेश्चन जो टॉप टेन की लिस्ट में आता है, बाबा गरीबनाथ का मेला किस राज्य में आयोजित होता है दोस्तों? तो राइट आंसर आप सभी का क्या होना चाहिए बताइए। बाबा गरीबनाथ का मेला दोस्तों शाजापुर में आयोजित होता है और शाजापुर आपके मध्य प्रदेश में पड़ता है। तो ये टॉप टेन की लिस्ट में जो कि पॉपुलर मेला है बाबा गरीबनाथ का मेला एमपी में आयोजित होता है। ठीक है, यस, ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, मांडना लोक कला किस राज्य की पॉपुलर है बताइए। मांडना लोक कला जो है ये किस राज्य की पॉपुलर है? तो देखो मांडना लोक कला राजस्थान की पॉपुलर है, ऑप्शन डी को लॉक किया जाएगा। और राजस्थान में ये मांडना लोक कला वैसे है क्या दोस्तों, मैं बता दूं ये आपके उस साइड में है, जैसे कि मेवात प्रदेश है या फिर मेवाड़ साइड है, उस साइड में मांडना की जो है उस साइड में मांडना का प्रचलन अधिक है। और ये ज़मीन पर यानी दीवार पर भी बनाए जाते हैं और ज़मीन पर आंगन में भी बनाए जाते हैं मांडना, ठीक है, ओके, क्लियर है। अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है, अहिपन और गोदना किस राज्य की लोक कला है? दोस्तों गोदना जो है शरीर के किसी भी अंग पर बनाया जाता है, अहिपन जो है ये राज्य की लोक कलाएं हैं दोनों, और ये आपके बिहार की पॉपुलर है। हालांकि गोदना जो है ना ये राजस्थान की भी पॉपुलर है, आदिवासियों में है वैसे ये कला, ठीक है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, हरियाणा का प्रमुख लोक नृत्य है। हरियाणा का प्रमुख लोक नृत्य, राइट आंसर बताइए क्या होगा? बड़ा शानदार सवाल है। हरियाणा का प्रमुख लोक नृत्य है घोड़ी नाच और सांग, क्या होगा बताइए दोस्तों। डांगी और चंबा, बोले सर हरियाणा का लोक नृत्य है तो हरियाणा का लोक नृत्य इनमें से घोड़ी नाच और सांग है, सांग है ना, तो ऑप्शन ए को लॉक कर देंगे। बड़ा शानदार सवाल है। संचार, चाऊ, पैका और सवारी ये किस राज्य के लोक नृत्य है दोस्तों? तो याद रखिएगा ऑप्शन ए को लॉक करेंगे हम लोग। बड़ा शानदार सवाल है, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश को लॉक करेंगे हम, है ना। आंध्र प्रदेश को ही करें क्या? बिल्कुल सर नहीं, चंचार, चाऊ, पैका और सवारी ये ओडिशा के हैं, सॉरी सॉरी ओडिशा के लोक नृत्य है दोस्तों। चलिए अगला सवाल देखिए क्या पूछा जा रहा है, निम्न में से असत्य लोक नृत्यों की बात हो रही है और राइट आंसर क्या ही हो जाएगा। बड़ा ही शानदार और विचित्र सवाल है आपका। तो देखो राजस्थान की घूमर पॉपुलर है, झारखंड का घुमकुड़िया है, कर्नाटक का भूतकोला है, उत्तर प्रदेश का मर्दाला गलत बात है, मर्दाला तो भैया आंध्र प्रदेश का है, मर्दाला किसका है? आंध्र प्रदेश का है। तो ऑप्शन डी आप सभी का सही आंसर होगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, आ, क्या होगा राइट आंसर बताइए कि शंकरिया पणियारी ख्याल किस राज्य के लोकगीत है बताइए। शंकरिया पणियारी जो है ये किस के जो हम बात करें लोकगीत है दोस्तों, तो ये राजस्थान के लोकगीत है जो कि आपके कालबेलियों के पॉपुलर है। किसके? कालबेलियों के। तो ये भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, लॉक किया आपने। और कथक है, इंडोनी है, चंग ढप है, नेजा गैर है, बहुत सारे लोक नृत्य हैं हालांकि। अगला सवाल है कि जात्रा कीर्तन बाउल जया किस राज्य के लोक नृत्य है? जात्रा कीर्तन बाउल जया किस राज्य के लोक नृत्य हैं? तो याद रखिएगा ऑप्शन ए आप सभी का सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए को लॉक करेंगे, पश्चिम बंगाल का जात्रा कीर्तन बाउल जया। बाउल तो हालांकि ये जो है ना लोक नृत्य है वहाँ का, लोक नृत्य भी है और लोक नृत्य को करने वाले जो कलाकार को भी बाउल ही कहा जाता है वहाँ पे।
ठीक है, बड़ा अच्छा सवाल है। और अगला सवाल है कि भरतनाट्यम किस राज्यों का शास्त्रीय नृत्य है? भरतनाट्यम जो है किस राज्यों का शास्त्रीय नृत्य है दोस्तों? तो तमिलनाडु और कर्नाटक का है। ठीक है, तो ऑप्शन डी को लॉक करेंगे। भरतनाट्यम किस राज्यों का शास्त्रीय नृत्य है? तो तमिलनाडु और कर्नाटक का। वैसे दोस्तों मुख्य कलाकार की बात करें इनके तो यामिनी कृष्णमूर्ति है, यामिनी कृष्णमूर्ति भी है। ठीक है, तो इनके साथ साथ में हम बात करें तो सोनल मान सिंह भी है, सोनल मान सिंह भी है। तो ये बातें आप याद रखेंगे फिलहाल के लिए। और अगला सवाल है कि मोहिनीअट्टम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? दोस्तों मोहिनीअट्टम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? एग्जाम में आपको प्रश्न अवश्य देखने को मिल जाएगा। केरल जो है आपका सही आंसर हो जाएगा। कलाकार की बात करें, इनके कलाकार जो थे वो भारती महाराज थे। कौन थे? इनके कलाकार जो थे भारती महाराज थे मोहिनीअट्टम के। ऑप्शन बी केरल को लॉक करा जाएगा। ठीक है, अगला सवाल देखिए, सॉरी भारती महाराज कह लो या भारती शिवाजी कह लो, एक ही बात है। ठीक है, यस ओके। अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है, बताइए बंगाल विभाजन कब हुआ था? ऑप्शन है 1905, 1906, 1907 और 1907, सॉरी 4। तो बंगाल विभाजन कब हुआ था, इसका आंसर आपको बताना है, जल्दी बताइए। 1905 करें या 6 करें बताइए। बोले सर 1905 करेंगे हम बंगाल विभाजन को, क्योंकि उन्नीस सौ छह की बात करें तो 1906 जो है मुस्लिम लीग बनी थी 1906 में, तो पता है सभी को। तो 1905 में बंगाल विभाजन हुआ, 1906 में मुस्लिम लीग का आयोजन हुआ या फिर मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। ठीक है, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, सर्वाधिक तापांतर वाला ग्रह कौन सा है? ये आपका अगर सब्जेक्ट भूगोल है तो इसका आंसर जल्दी से बता दीजिएगा। सबसे तापांतर वाला ग्रह कौन सा है? शुक्र है, वरुण है, बृहस्पति है या फिर बुध है, बताइए। तो चलिए, वैसे देखो इसमें हम बात करें सर्वाधिक तापांतर वाला ग्रह जो है वो आपका बुध ग्रह है। शुक्र ग्रह की बात करें तो सबसे गर्म जो ग्रह है वो आपका शुक्र ग्रह है। और वरुण की बात करें सबसे ठंडा ग्रह है। और बृहस्पति की बात करें तो नाम अगर बड़ा तो फिर बड़ा ही बड़ा होगा, है ना। तो ऑप्शन डी को लॉक करेंगे। सबसे बड़े ग्रह की बात करें बृहस्पति होगा और नाम भी इसका बड़ा है। चलिए ये आपका आसान ट्रिक के साथ में कवर हो चुका है। पृथ्वी के सबसे निकट जो ग्रह है ना वो कौन सा है, ये बताइए। बड़ा आसान सा सवाल है। देखो अगर पृथ्वी के अगर निकट है तो फिर कौन सा है? शुक्र को लॉक कर दे क्या? पृथ्वी से जो दूर है वो वरुण है क्योंकि ठंडा है, इसीलिए ठंडा है, और पृथ्वी के निकट है तो शुक्र है, इसलिए सबसे गर्म है। ऑप्शन ए आप सभी का सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, महात्मा गांधी का उपनाम बताइए। बापू, राष्ट्रपिता, युग पुरुष या फिर इनमें से सभी?
महात्मा गांधी का उपनाम इन्हें युग पुरुष भी कहा जाता है, बापू भी कहा जाता है, तो राष्ट्रपिता भी कहा जाता है। ऑप्शन डी आप सभी का सही आंसर हो जाएगा और उपरोक्त सभी। वैसे इस प्रकार के प्रश्न, केवल इस प्रकार के प्रश्न नहीं बनते, वो आपको सुमेलित असुमेलित करके देंगे और आपको वहाँ पे सही आंसर देने होते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, महामना किसका उपनाम है दोस्तों बताइए। महामना लाला लाजपत राय नहीं सर, रविंद्रनाथ टैगोर नहीं, सरदार वल्लभ भाई नहीं, सरदार वल्लभ भाई पुरुष सॉरी वर्द सरदार वल्लभ भाई को तो लौह पुरुष की संज्ञा दी गई है या फिर इन्हें आयरन मैन के नाम से जाना जाता है। और आयरन लेडी किसको कहा जाता है ये आप कमेंट करके मुझे बताएं अभी से। इंदिरा गांधी, यस यस, बहुत बढ़िया, अच्छी बात है। और मदन मोहन मालवीय जो है ऑप्शन डी को लॉक करेंगे फिलहाल। महामना जो है इंदिरा गांधी आपके ऑप्शन सी में जो था बिल्कुल प्रश्न पूछा गया था। अगला सवाल है, हॉकी का जादूगर किन्हें कहा जाता है? बड़ा आसान सवाल है। वैसे जीके के, स्टैटिक जीके के आपको इसी प्रकार के प्रश्न पीटीटी एग्जाम में देखने को मिलेंगे, हो सकता है सुमेलित करके दे, लेकिन ऐसे ही देखो हॉकी का जादूगर मेजर ध्यानचंद को कहा जाता है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ऑप्शन बी को लॉक करेंगे, ठीक है। और पीटी उषा का क्या नाम है, यानी कि उपनाम क्या है, इनको क्या नाम से जाना जाता, तो ये आप हमें ज़रूर बताइएगा पीटी उषा के बारे में। बिल्कुल सरोड़न परी कहा जाता पीटी उषा को, है ना, बिल्कुल बहुत बढ़िया, अच्छी बात है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है कि पंडित रविशंकर प्रमुख वादक है, किसके वादक है दोस्तों, इसका आंसर आपको बताना है, बताइए। पंडित रविशंकर जो है ना ये किसके वादक रहे हैं और विश्व प्रसिद्ध भी है, सितार वादक है, ऑप्शन ए को लॉक करेंगे। और सितार कैसा वाद्य यंत्र है दोस्तों, आप कमेंट करके बताओ। सुशिर वाद्य यंत्र है या घन वाद्य यंत्र है, ताल वाद्य यंत्र है या फिर तत्व वाद्य यंत्र है, कैसा है, जल्दी से आंसर करके आपको बताना है। बोले सर सितार है तो फिर तत्व वाद्य यंत्र होगा। अगला सवाल है, प्रसिद्ध बांसुरी वादक जो है ना ये कौन है? बांसुरी वादक आपसे प्रश्न किया जा रहा है, बताइए जल्दी से। जी बिल्कुल, तो चलिए प्रसिद्ध बांसुरी वादक की बात करें, हरि प्रसाद चौरासिया को लॉक करेंगे ऑप्शन सी को। बड़ा शानदार सवाल है। बाकी इन सभी के बारे में देखिए थोड़ी सी जानकारी अपन देख लेते हैं। संतूर वादक जो है शिव कुमार है जो कि विश्व प्रसिद्ध है, तबला वादक जाकिर हुसैन है और शहनाई वादक बिस्मिल्लाह खान है। और हमने बात करी कि जो हरि प्रसाद चौरसिया है ये प्रसिद्ध बांसुरी वादक है, इनके बारे में आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन बड़ा शानदार है, ये भी उपनाम को लेकर है, निम्न में से सही नहीं है। देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कहा जाता है, बिल्कुल। ग्रैंड ओल्ड मैन जो है दादा भाई नेहरू जी को कहा जाता है। देशबंधु भगत सिंह को नहीं कहा जाता और निर्मल हृदय मदर टेरेसा को कहा जाता है। तो देशबंधु चितरंजन दास को कहा जाता है दोस्तों, किसे? चितरंजन दास को कहा जाता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, यानी असत्य है, सही नहीं है, असुमेलित है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, पूर्ण स्वराज किसका वचन है बताइए। देखिए ये जो नारे दिए गए थे, जो वचन दिए गए थे किन्हीं के द्वारा, जिन्हें नारे भी कह सकते हैं, तो ये जो है ज़्यादा नहीं है, 10 से 15 है।
हाँ, दस से पंद्रह है तो फिर दस से पंद्रह में आपको ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा, मुझे लगता है याद कर लेना चाहिए। आपको दे दी गई है पीडीएफ, इसकी पीडीएफ आप ज़रूर देखिएगा ग्रुप में। तो पूर्ण स्वराज वचन है जवाहरलाल नेहरू का, ठीक है, ऑप्शन सी को लॉक करेंगे। अगर आपने सुभाष चंद्र बोस कराए तो बिल्कुल गलत है। और ये सुभाष चंद्र बोस ने तो कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये कहा था, ठीक है। बाकी, आ, बाकी तो आगे बढ़ते हैं। आराम हराम है, ये किसका था? महात्मा गांधी का था। आइए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। विजय विश्व तिरंगा प्यारा नारा किसका था? बड़ा शानदार सवाल है, बताइए राइट आंसर क्या होगा। आ, इससे मतलब अच्छा क्वेश्चन क्या हो सकता है, बताइए। अच्छा, तो देखिए विजय विश्व तिरंगा प्यारा नारा जो है ये श्यामल दास गुप्ता का है। ऑप्शन ए को हम लोग लॉक करेंगे। वंदे मातरम दोस्तों बंकिम चंद्र चटर्जी है, महात्मा गांधी आराम हराम है, स्वराज पूर्ण स्वराज जवाहरलाल नेहरू है। तो ये नारे आपको याद कर लेना चाहिए मुझे लगता है। भारतीय नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? भारतीय नौसेना दिवस जो है दोस्तों ये चार दिसंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन बी को आप लोग लॉक करेंगे और आप यहाँ से लिख कर ले लीजिएगा। अगर आपका पीटीटी का एग्जाम है तो एक प्रश्न जो है दिवस को लेकर हंड्रेड एंड वन परसेंट पूछा जाएगा, तो अभी से इन दिवसों को अच्छे से कवर कर लीजिए। अगला सवाल, हो सके तो राष्ट्रीय दिवस है ना, अंतर्राष्ट्रीय तक नहीं जाओ तो भी ठीक है, राष्ट्रीय दिवस सारे याद कर लेना। अगला क्वेश्चन, विश्व पर्यटन दिवस जो है ये कब मनाया जाता है बताइए। तो विश्व पर्यटन दिवस जो है ये आपका सत्ताईस सितंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन ए को आप लोग लॉक करेंगे। आ, हाँ, सत्ताईस सितंबर को मनाया जाता है। अगला सवाल है कि प्यासी भूमि का देश किसे कहा जाता है, इसका आंसर बताना है। दोस्तों देशों को लेकर हो सकता है एक आध प्रश्न बन जाए, इसलिए मैंने दो प्रश्न आपके ऐड करें। तो प्यासी भूमि का देश किसे कहा जाता है? तो ये ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है, प्यासी भूमि का देश, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया। ऑप्शन सी को लॉक किया आपने। मोतियों का द्वीप किसे कहा जाता है? इसका आंसर मैं ऐसा करता हूँ आपके ऊपर छोड़ देता हूँ। बहरीन, ब्राजील, जापान और कनाडा, बताएंगे आप लोग आंसर, हाँ, क्योंकि आपने पढ़ा तो होगा ही, आपके पास कोई भी गाइड होगी, चाहे लक्ष्य की हो या आरबीडी की हो या दक्ष की हो, उसमें इस प्रकार के प्रश्न स्टैटिक जीके के रूप में ज़रूर दिए होंगे, और अगर दिए हैं तो फिर आपने छोड़े नहीं होंगे, पढ़े होंगे। तो इसका आंसर आप ज़रूर बताएंगे। चौदह मिनट में आपकी क्लास कंप्लीट हुई है जैसा मेरा अनुमान था, और बाकी अपन मिलते हैं अगली क्लास में। इसका आंसर आप ज़रूर बताएंगे, मैं वेट करूंगा, है ना। और आप इस नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं, अपना नाम और ज़िला लिखकर ही मैसेज करें, हाय हेलो फालतू का ना करें, ना ही कॉल करें। अपना नाम ज़िला लिखकर मैसेज करेंगे तो आपको ग्रुप में ऐड कर लेंगे। ग्रुप में आपको PDF Notes, link और क्लासेस का लिंक वगैरह मिलता रहेगा, ठीक है। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, वंदे मातरम। क्लास को शेयर ज़रूर करें और पहली बार वो चैनल पर तो सब्सक्राइब करना भूलेगा मत। धन्यवाद।